बहुद से किसान बाईयोंने बाईय कमेंट किया की ट्रेक्टर में टायर कुन्सा वणां चाये में जिससे ट्रेक्टर कम डिल ले है तो बहुद से कमेंट आ रही थी कि 23A से 7HP तक के ट्रेक्टर में कुन्सा टायर best रहेगा उसके बारे में वीडाया हूद इसे क्या होगा इसे भाई आपके इंजन पर भी जोर पड़े यह बिल्कुल गलत है इसे ट्रेक्टर की जो उमर होती है वह भी कम होती है और डीजल माइलेज पर भी कापी असर पड़ता है वह कैसे वह मैं आपको बताऊंगा तो भाई एक बात मैं आप किसान भाईयों से भी के पैसो की बचतोस के यदि आपने वही 33 हपी के ट्रेक्टर में 13-28 के टायर लगा दिये तो वह दिखने में तो काफी अच्छा लगेगा मगर भाई उसके नुक्सान के बारे में आपको पता नहीं है क्या-क्या नुक्सान होगा ट्रेक्टर की पावर आरप्यम के हिसाब स एक्सल में होके आती है बारा की जगह 13 का टायर होने के कारण जमीन की पकड ज्यादा हो जाती है ट्रेक्टर की और ज्यादा लोड में जब ट्रेक्टर को चलाएंगे तो ट्रेक्टर दबने लगेगा बई इंजण पर काफी असर पड़ेगा इसका आपको पता होगा बई जब ट्रेक्टर दबता है तो डीजल ज्यादा लिता है तो ये थी बईई 33 HP के ट्रेक्टर की बात तो आप बताऊंगा बईई ज्यादा HP के ट्रेक्टर में छोटे टायर डलवाने से क्या होगा बईई यदि आपने 45 HP के ट्रेक्टर में 12-48 इसके टायर डाल दिये तो क्या हो जाएंगे आर्पीम और पावर ज्यादा होने के कारण यदि आपको बड़े इंप्लीमेंट और ज्यादा आर्पीम पर ट्रेक्टर चलाना तो बूल कर भी कभी छोटे टायर नहीं डलवाना है चाहिए वही इससे आपका नुक्सान होगा वही थेती से पैचिस एच्पी के ट टायर बेस्ट है 35-40 एच्पी के ट्रेक्टर में आपको उप्शन मिल जाएगा बारा च्यार अठाइस और तेरा च्याठाइस का वही बाउन से श्याट एच्पी तक में शोड़ा नो ठाइस के टायर बेस्ट रहती है वही तो उमीद किसान भाई आपको ये वीडियो ट्राइब कर ले जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैजवान जैकी साथ